मैं कभी भी अपने बालों में डायरेक्ट shampoo नहीं लगाती हूँ दोस्तों। डायरेक्ट shampoo लगाने से बालों के स्कैल्प बहुत ही कमज़ोर होते हैं, बालों का टूटना झड़ना शुरू हो जाता है। तो घर पे मैं किस तरीके से shampoo बनाती हूँ जो मेरे बालों को बहुत ही खूबसूरत, सिल्की, शाइनी और लंबा करता है, उसके लिए आज का ये बेस्ट हेयर वॉश shampoo का वीडियो आप पूरा देखिए। बहुत ही ईजी और सिंपल वे में मैंने बताया है, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों ट्राई कीजिए और आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। ये मेरे रियल के बहुत ही सुंदर बाल है, आपके भी बिल्कुल ऐसे ही होंगे। तो दोस्तों इसको बनाने के लिए एक बर्तन में आपको लेना है एक ग्लास पानी, उसमें आपको ऐड कर देना है दो तीन चीज़ें जो हमारे किचन में ऑल टाइम अवेलेबल होती है। अगर नहीं है तो आपको रखना ज़रूर चाहिए। एक चम्मच मेथी दाना ऐड कर रही हूँ, बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है मेथी दाना। और उसके साथ साथ ही ये है फ्लैक्स सीड्स, जिसको हम अलसी के बीज कहते हैं। आपके रफ बेजान झाड़ू जैसे बालों को बहुत ही स्मूथ और सिल्की करेगा। तो दो चम्मच वो डाल दिया। उसके साथ ही एक चम्मच मैं यहाँ पे ले रही हूँ कॉफ़ी पाउडर। तो सभी चीज़ों को डाल करके काफ़ी अच्छे से यहाँ पे दोस्तों इसको उबालना है, पकाना है। मतलब सभी चीज़ों का ना पकना बहुत ही ज़रूरी है। इस पानी में सभी का जो गुण होता है ना, अच्छे वाला गुण, वो सब इसके अंदर आना चाहिए, तभी ये पानी जो होगा ना बहुत ही ज़बरदस्त और मैजिकल वाटर बनेगा। तो बस कुछ ही देर में देखिएगा कि बहुत ही अच्छे से खौलने लगा है। कम से कम सात से आठ मिनट तक इसको अच्छे से खौला लेना है और उसके बाद आपको इसको छान लेना है। जब ये जो क्या होता है ना, फ्लैक्स सीड्स जो होता है ना, उसका बहुत ही बढ़िया सा गुण होता है, बहुत ही अच्छे से आपके बालों को सॉफ्ट और मुलायम बनाता है। तो इसके साथ साथ ही जैसे ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा, इसमें हम ऐड करेंगे shampoo. तो यहाँ पे जो भी आप shampoo ऐड करते हैं, जो भी अपने बालों के लिए यूज़ करते हैं, वही shampoo ले। तो यहीं पे मैं हमेशा बोलती हूँ कि डायरेक्ट कभी भी स्कैल्प में ना shampoo लगा के उसको इस तरीके का पानी बनाइए, मैजिकल वाटर बनाइए। किसी भी पानी में आप मिला सकते हैं, सिर्फ चाहे तो मेथी के पानी में हो या फिर और भी बहुत सारा पानी में बना करके फिर उसको अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए shampoo को और उसके बाद इसको आप लगाइए अपने बालों में, इसी से अपने बालों को वॉश कीजिए। इस वाले shampoo को आपको वीक में दो बार अपने बालों में लगाना है और इसी से ऐसे ही वॉश करना है। मतलब डायरेक्ट shampoo ना लगा के जब भी shampoo लगाना हो ऐसे ही पानी बनाएं और shampoo बनाइए और फिर लगाइए। तो मैं भी दोस्तों इसी तरीके से shampoo हमेशा बनाती हूँ और सिर्फ एक ही जैसा नहीं बनाती हूँ, बहुत सारे तरीके का shampoo बनता है और सभी के सभी shampoo बहुत ही अच्छे बनते हैं, मैजिकल होते हैं बालों के लिए। हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होता है, बाल बहुत ही खूबसूरत होते हैं, लंबे होते हैं, घने होते हैं, चमकीले होते हैं, बहुत ही सुंदर दिखते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके बाल बिल्कुल मेरे बालों की तरह ही खूबसूरत होंगे। ट्राई ज़रूर करिएगा, बेस्ट हेयर रेमेडी है, आपको डायरेक्ट shampoo नहीं लगाना चाहिए। ट्राई कीजिए और आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और भी ऐसे वीडियोज़ अगर आप हमारे चैनल पे या फिर आप मुझे फेसबुक पेज पे देखते हैं तो ज़रूर देखिए और लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। आपसे मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.